नमस्कार स्वागते आप सभी का हमारे बेहत खास कारिकरम में मैं हूँ आपके साथ शेल जतियागी दर्शको लखना विजिट पे सिहत और जिंदगी की प्रोग्राम की पूरी टीम है जहां पे हम अपने पेशेंट से मुलाकात कर रहे हैं कि जो लोग सिहत और जिंदगी परिवार का हिस्सा हैं वो लोग कैसे हैं कैसे वो खुद का ख्याल रख रही हैं हकीम साब के कौन-कौन से नुसके अपना रही हैं और अब वो कितना स्वस्त खुद को महसूस करते हैं तो इसी दौरान आज हम पहुंचे हैं लखनाओ के कृष्णा नगर में जहां पे हमारे साथ मौजूद हैं हमारे खास महमान जी हां मैं बात कर रही हूं शिवरात सिंग जी की आईए मिलकर उनका स्वागत करते हैं खास बातचीत उन से करते हैं बहुत-बहुत स्वागत है जी जी आप हकीम साहब से कैसे जोड़े हैं हकीम साहब से मैं अधिकतर जो आता था ओपिस तो टीवी खोलता था तो प्रोग्राम आता था तो हकीम साहब का प्रोग्राम आता था फिर मैं प्रोग्राम देखता रहा हूं देखते देखते जो है हकीम साहब की दवाईयां और जो आप रहती थी, आपके द्वारा कॉल आते थे, उनकों में देखता था, तो जो दवाईयां थी, मैं लिखता रहता था, तो दीरे-दीरे मैं देखता रहा कि फिर मैंने दवाईयां लेना शुरू कर दी, दवाईया लिए पहले आपका जैतुन का शिर्का लिया, तो उसे म तो मैंने दो दिन पहले ही सुगर को टेस्ट कराया तो बहुत संतुष्ट हुआ बहुत खुश हुआ अच्छी चीज है क्योंकि समय के अभाव के करण में टेलने भी नहीं जा पाता था तो मेरा ओपिस में लगभग में 12 गंटे रहता हूं अभी 11 गंटे रहता हूं सीम आपि प्रेरित किया उनको भी बहुत परेशानी है तो बहुत अच्छा है तो यह चाहता हूं कि सभी लोग जो है इनावनी अपना और अंग्रेजी दवाईयों से बचें जिससे के और जो अंदर जो हैं और पार्ट्शों को निक्षान नहों तो अच्छी चीज है सरा प्रोग्राम तो बहुत वक्त से देख रहे थे लेकिन आपने अभी हाल फिलाल में ही दवाईयों लेने शुरू की हकीम साहब की तो अंदर से यह कहां से मनुबल आये कहां से विश्वास आये कि अब मैं ठक चुका हूं मुझे वो दवाईयों नहीं खानी है अब मुझ सब्सक्राइब कर यह कहते थे कि आवर्वेदिक और इनानी में ही इसका इलाज है तो हम इसी की खोज कर रहे थे तो मैंने का कहीं हमको ऐसा मिल जाए जिससे के हमारा जो है पूरी तरह रिलीफ हो जा मुझे अंग्रेजी दवाईयों कम से कम लेनी पड़े तो मैंने सोचा पर जो इसके बाद आपका पीरोग्राम आता था तो प्रोग्राम को मैंने देखा और उसी से लिया और उसी के हिसाब से मैंने मुमेंट किया और में दबाव को लेना शुरू कि आप फरवरी दोह जार बीस में मैं ओपिस में था तो मुझे बहुत एक ऐसा दिखाई दिए तो मैंने सोचा कि जो है मैं अपनी शुगर को टेस्ट कराता हूं तो मैंने टेस्ट कराया तो उसमें जब रिपोर्ट आई तो उसमें 506 मेरे पास रिपोर्टें भी है तो कभी आपके साथ कुछ ऐसा अनुभव रहा है कि शुगर आपकी बहुत बढ़ गई हो और फिर आप घबरा गए हूं कि इतनी कैसे बढ़ गई है अब मुझे क्या करना चाहिए किस तरफ जाना चाहिए कौन सा उप्चार अपनाना चाहिए क्योंकि आप पहले भी ट्रीट मैं अने विश्योच नहीं रहा कि मैंने इंसुलेन लेने से लिने करने दिया मैं आपकी इनानी और आरवेद आजना चाहता है तो ऑब्रॉद शाब रहा हाँ कि वी इसको नहीं ले सकते हैं। कौनHHHH नहीं कि हिसको नहीं ले सकता है। को को तो बने सकते हैं तो इसको बंद्ध किया है उसको बीट शुवे शाम लेता हूं और जामनुका गौंद लेता हूं यह वे नवी तो इससे महें काफी रिलेए लेवल आपका कब बहुत ज्यादा हाई हो गया था पांसो छे था शुरूगात में यह लगबख फरवरी 2020 में तो यह था मैंने ऑपेस से आकर जब चेकरा तो में लेकर गया तो डॉक्तर साब ने का आपको मालूम आपके पास कितनी शोगर है आपको तो मैंने का भाई हमें मालूम थैं मेरे तो हम सुनते थे अपनी दादी से और बाबा से और सभी लोगों से कि दवाईया अधिक आरगार होती है थोड़ा समय लगता है तो दवाईयों को मैंने का कि थोड़ा हमें इसको जब कम कबर कर लें अंग्रेजी दवाई से कबर कर लें तो फिर में यह नानी या अर्वेति थे तो अमारे फैमिली डॉक्टर थे पहले सी देखते थे तो उनहीं के अलावा फिर जो हम से इंग्रेजी दोपाई से में दवाईयों लेता रहा कुछ मैं अपना जो एंग्या मी किया उससे कंटॉल किया तेलता भी था उससे कंटॉल किया फिर उसके बाद जो है आपकी आपनाना शुरू किया आपने टेलीविजन पर हमारा प्रोग्राम देखा ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम आते हैं मेरे पास लगबाग एक हंडेट दवन्या आपकी लिखी होंगे में डारी में लिखता हूं तो हर इनसान की अपनी एक सोच होती है कि क्या हमें यह वाले ट्रे उसके अपनाने चाहिए एक बर अपना के देखने चाहिए नहीं यह तो बहुत परानी बात है कि मतलब जो हमारे दादा दादी थे और पिताजी भी हैं सब हैं तो बहुत पहले से बताते हैं जड़ी बूटियां बहुत अच्छी होती है तो यह पहले से भी सुन रखा था आहां कियो मैं करता हूं तो मैं सारी चीज जानता था तो मुझे इसम इसमें जाना ही था तो यह नहीं की मदद कर चुके वाया도 के इतने लोगों की मदद कर चुक्यां कॉन कॉन हैँ एक तो हमारे ड्राइवर्स हैं हमारी ओपीस में उनको कली ले गए तो उनकी रिपोट बहुत पॉजितिव है बहुत अच्छी है तो आपने जब अपने ड्राइबर को बताया कि यह दवाई आप इस्तमाल केजिए उनको परेशानी थी उनको भी शुगर है उनको भी शुगर थी हमको भी शुगर तो दोनों लोग चिंतन करत हो कि यह कि टिनी होती है और शरीर को बहुत निक्φान होता है शाइड हो जाते हैं में सबस्क具 भी वाय बहुत मीज में अटाया को करता था कि पहले पराने में ऊएक यह और करा देती हममें पता बहुत नहीं कि कभा शूगर के शुगर के शिकार हो गए तो क्या आपके साथ कोई ऐसा अनुभव रहा कि जब आपकी शुगर बढ़ गई हो तो आप डर गए हो घबरा गए हो या फिर आपके फैमिली मेंबर परिशान हो गए हो कि यह कैसे इतनी बढ़ गई है क्योंकि शुगर के बहुत सारे घातक परिणाम भी है यह तो आप भी नहीं गवडा तो गए थे मैं भी गवडा गया था क्योंकि 506 बहुत और शुगर का बताते हैं कोई इलाज नहीं तो शुगर की बीमारी घातक तो होती है और इसमें अधिकतर जो एकमजोरी मैशूश होती है और सबी लोग घवडा जाते हैं तो घातक तो है लेकिन इसका इलाज तो है उसको यद लिया जाए सही तरी से थोड़ा टाइम लगता है तो ऐसा नहीं कि इलाज मैंने आपके यहां से देखा जो आपका प्रोग्राम आता था जिसमें आप और राकीम साब जी आते थे तो मैंने उसी से देखा मैंने नोट किया मैं नोट भी करता हूं ड इनानी में और आर्वेद में जाए और जिसको लेना है तो हम अपनी शॉप भी ले जाते हैं और दिलाते भी हैं मैं गया भी था आपके यहां तो सर कोई अनुभव एक और मैं आपसे जरूर जानना चाहूंगे अगर आपका रहा हो तो मार्केट में हकीम साब के नाम से बह तो वो बजार चले गए हमारे मात बदल पंसारी जी हैं लखनों बड़े फेमश तो वहां के लेकर गए तो उन्होंने का सर आप तो बता रहे थे कि 1500 का सो ग्राम है और यह तो साड़े तीन सो का आया है तो मैंने बताय तो आपने नहीं खरीदा तो उन्होंने दो चार दिन खाया करें कोई परड़ाम नहीं आ रहा है तो मने की परड़ाम कहां से आएगा एक जमीन आश्मान का फरक है तो जब आप सही लेंगे तभी तो फाइदा करेगा तो नहोंने लिया तो मैंने के नकली है क्योंकि मैं इस पर मॉबैल पे भी रिचार्श करता रहता था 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 और आपका गौंसिया भी लिए आप अब भी लेगा जो लोग आपको सुन रही हैं जो अभी तक नुस्के नहीं अपनाते हैं या फिर बहुत सारी बिमारी इससे परिशान है युनानी की तरफ नहीं आए हैं उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे मैं सभी को यही मैं घख़डाना नहीं चाहिए लेना चाहिए और मैं तो भविश में भी यही चीज है कि इनानी में और उनको जाना चाहिए औरिये और कीम साहब आपको सुन रहे हैं आपका इंट्रिव्य देख रहे हैं आप उनके लिए कोई में अकीम साहब से यह कहता हूं कि इशरुन को लंबी मर्दे जिससे हमको देशबासियों को और संपूर संसार को फाइदा हो जैसे मुझे फाइदा हुआ है मैं यही कामना करता हू और अच्छी तरह रहें जिसे हम लोगों को शेवा देते रहें और हम उनके दवानियों से अपना टीटमेंट कराती हुए स्वस्त रहें बहुत अच्छा लगा सर कि आपने घर हमें आमंतृत किया और इतना वक्त अपना कीमति हमें दिया हमारी पूरी टीम की तरफ से आप हमारी तरफ से भी सबको तो दर्श को आप सभी ने सुना क्रिश्णानगर के निवासी हैं लखनाओ में शिवराज सिंग जी जिन्होंने ये बताए कि हकीम सहाब से जुड़के अब वो कितना खुद को स्वस्त महसूस करते हैं और एक नहीं दो नहीं बहुत सारे लोगों तक भी उन्होंने हकीम सहाब के नुस्के पहुंचाए हैं तो ये मदद आपको भी करनी होगी अगर आप लोग भी हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं आप लोग भी फिट और फाइन रहना चाहते हैं तो करना क्या है आपको सेहत और जिंदगी प्रोग्राम का बस एक हिस्स कर।